Hello everyone and once again welcome to WSQ Tech. Myself, Umar Taskeer guys. Digital marketing में आपने एक और word बहुत बार सुना होगा, which is copywriting, right, copywriting. तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर ये copywriting क्या होती है और क्यों ये copywriting बहुत important है? और बहुत सारे लोग इसकी बात भी नहीं करते हैं, आपने सुना जरूर होगा copywriting, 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 but बहुत सारे digital marketers जारा इसकी बात करते नहीं हैं. तो आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत simple language में, basic language में समाझे कोश्च करेंगे कि आखिर ये copywriting होती क्या है? तो guys, मैं आपको example समझाने कोशिश करता हूँ, कई बार ऐसा होता होगा कि आप Facebook ads देखते होंगे, Facebook ads देखते होंगे, for example ये है कोई Facebook का ad number one और एक और ad है which is ad number two, अब इस Facebook ad में आपने यहाँ पर जो भी Facebook ad की headlines है, वो आपने यहाँ पर देखी, यहाँ पर जो भी Facebook ad की headlines है, वो आपने देखी, अब इस headline को आप पढ़ते हो, right, इस headline को आप पढ़ते हो, कई बार ऐसा होता है कि headline में जो चीजे लिखी होती है, right, उससे आप इतना ज़्यादा convince हो जाते हो कि आप इस particular ad के उपर click कर देते हो, और जैसे ही आप इस ad के उपर click करोगे, आप पहुंच ज जो headlines थी, जो content headlines में लिखा था, उसने आपको इतना convince किया, कि आप इसके भी landing page पे पहुंच गए, और आप इसके भी landing page पे पहुंच गए, बट इसके landing page के content ने आपको इतना ज़्यादा convince किया, इतने अच्छे च्छे elements उस landing page के उपर थे, चाया है, वो FOMO की बात करे, और भी बहुत सारी चीज़ा है, social proof, वो सब इतने अच्छे तरीके से articulated थे, इतने अच्छे तरीके से वहाँ पर mentioned थे, कि आपने यहां से किसी चीज़ को purchase कर ली, और यहां से आपने उस चीज़ को purchase नहीं किया, क्योंकि यहां पर जो content था, वो आपको convince नहीं कर पाया, वो आप को उस तरफ नहीं ले जा पाया, कि आप उस चीज़ को खरीच सको, तो यहां पर copywriting lag कर रही थी, और यहां पर copywriting थी, बलकि इन दोनों ही आड में, headlines में copywriting अच्छी थी, यही वज़े थी, कि आपने दोनों ही ads के उपर click किया, अगर आप के वल add number 1 पे click करते हैं, और add number 2 पे तो use ही नहीं किया गया, तो copywriting कोई बहुत ही, ऐसा हम नहीं कहेंगे कि copywriting कोई tool है, या copywriting कोई बहुत ही बहुत ही जबरजस्त skill है, जो सीखी नहीं जा सकती है, जिसको किया नहीं जा सकता, इट इस बहुत ही simple language में, अगर आपको समझाने कोशिश करूँ, बहुत ही generic language में, जैसे हम लोग बातचीत करते हैं, यह समझे आप कि यह जो है शब्दों का खेल है, कि किस तरीके से आप यहाँ पर words को use करते हैं, किस तरीके से आप यहाँ पर content को use करते हैं, कि जो भी इस ad को पढ़ रहा है, वो convince हो जाए इसको click करने के लिए, this is actually copywriting, अब आपको समझ में आगया होगा, कितनी important, it's not only कि केवल आपको यहाँ पर content लिख देना है, बट हाँ, एक copywriter जो अपना content लिखता है, तो किस तरीके से लिखता है, उसका focus इस बात की उपर रहता है, कि इस ad को देखकर, या इसकी headline को देखकर, वो convince हो जाए, तो वो सारे elements उस text में यहाँ पर हो में, तो यहाँ पर हमने इस example में क्या देखा है, landing page को भी copywriting की जरूरत होती है, यहाँ पर ad को भी copywriting की जरूरत होती है, बट अभी जब से digital marketing इतनी जादा evolve हो रही है, तब थोड़ सा copywriting को और जादा importance मिलने लगी, और अच्छे-चे copywriter आने लगे, job opportunities भी इसमें अच्छी ज़्यादा होने लगी, और यह एक बहुत important skill की तरह माने जाने लगी digital marketing की field में, चलिए अब बात करते हैं, जो चीज़े मैंने यहाँ पर लिखी हैं, I believe examples आपको कुछ चीज़े clear हो गई होगी, so guys, with the evolution of digital marketing, copywriting is gaining popularity day by day, right, क्योंकि digital marketing में हर step पर, मेरा जो आपको example दिखाने क हर जगे पर हमको copywriting की जरूरत पड़ती, लगवग हर जगे पर हमें copywriting की जरूरत पड़ेगी, इसलिए आप यह point लिखा हुए, with the evolution of digital marketing, copywriting is gaining popularity day by day, copywriting is the reason why people buy something, this is so important, copywriting is the reason why people buy something, यहां से लोगों ने नहीं खरीदा, यहां से आपने खरीद लिया, यहां से किसी ने नहीं यहां से आपने खरीद लिया, just because इस landing page के उपर वो content लिखा हुआ था, जिससे आप convince हो गए, right, then where you see copywriting, अब थोड़े से digital marketing की ही बात हम लोग करें, digital marketing की series है, तो digital marketing के respect में हम लोग बात करेंगे कि copywriting को आप कहां देखते हो, in the caption of the Facebook ads, in the headline of the Google ads, on the landing page, यह सारे मैंने आप लिखें, ताकि आपको आप एक बार relate कर पाओ कि copywriting plus digital marketing, deadly combination, right, so copywriting is intended, अब बहुत ही basic सी, एक line की definition, copywriting is intended to move you to action, जो भी हम action कराना चाहते हैं, वो आप वो content लिखा हुआ है, उसको पढ़के आप वो action करें, यही जो, यही जो चीज़े यही होती है, हमारी copywriting और copywriting का main मक सद ही यही होता है, so guys, I believe अभी आपको बड़े ही छोटे से वीडियो में, बड़े simple तरीके समझ में आ गया होगा, कि copywriting भी एक चीज़ होती है, और copywriting बहुत जादा important है, केवा लिख देना ही important नहीं है, बलकि हमें content नहीं create करना है, हमें copywriting करनी, right, add के point of view से जहां में कोई conversion कराना है, या कोई हमें action कराना है, वापर content से जादा जरूरी copywriting, right, so guys, इस particular वीडियो में इतना ही, मिलते है next वीडियो में, till then, goodbye.